इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह फेफ़णों यानि की जैसे निमोनिया, कान, गले, निजल साइनस, यूरिनरी ट्रैक्ट, त्वचा, सॉफ्ट टिशू, हड्डियों और जोडों के इंफेक्शन में प्रभावी है. इसका इस्तेमाल सरजरी के दौरान संक्रमन को रोकने में भी किया जाता है. पेट पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा. डोज इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं, लेकिन आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार इस एंटिबाउटिक का कोस हमेशा पूरा करना चाहिए. जब तक आप पूरा न कर लें तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बहतर महसूस होने लगा हो. अगर आप इसे समय से पहले लेना बंद करते हैं, तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और इंफेक्शन वापस आ सकता है. यह दवा फ्लू या सर्दी जैसे वाइरल इंफेक्शन के लि मिचली आना और डायरिया यानी की दस्ट शामिल हैं. यह आमतोर पर हलके हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं. इसका उप्योग करने से पहले, अगर आपको किसी भी एंटीबाउट अगर आपको पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.